नमस्कार दोस्तों हमारी चैनल पर आपका हार्दिक स्वाकत है ये गंजो के सिर्फ बाल उगा दे पुरानी कबज को खतम कर दे सूंगने से माईग्रेंटी और पीने से हमारा स्वरीर बन जाएगा बलवान दोस्तों, अगर आपको इए वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें, सबस्काइब करें और इस घंटे को बजाए और प्रेस करें हमादी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों, केसर, केसर के स्वास्थिलाब बहुत अधिक फाइदेमंद होते हैं प्रफिर में पैदा होता है। गरम पानी में डालने पर केसर से गहरा पीला रंग बनाया जाता है। ये तवचा का रंग उजवल करने वाली रक्षोदत, सारीरिक पोश्टिक, परदर और निमन रक्षाप को ठीक करने वाली कफ ना सकत मन को परसंद करने वाली रंगीन और मच सहद डालकर जदी मरीज को बिलाए जाए तो उसे बहुत अच्छी नीद आती है। पेट के रोप, पेट से समंदित बीमारियों के इलाज में केसर बहुत अधिक फाइदे मन हैं। बदहाजमी, पेट डर्द वे पेट में मरोड, आदी में हाजमे से समंदित सिकाइटो में केसर का सेवन बहुत अधिक फाइदा देता है। ताकत के लिए केसर को दूद के साथ पीने से ہमारे सरीर की सारे रिख सकती पढ़ती हैं। केसर दूद, बोरुस एंığımız कांती वर्दक हैं। जाडे में गर्म वे गर्मी में ठंडे दूद के साथ केसर को प्योग बहुत अ माईकरेन, केसर और चीनी को घी में भून कर सेवन करने से आदे सिर का दर्द यानि माईकरेन का दर्द ठीक होता है सिरदर्द, सिरदर्द को दूर करने के लिए केसर का व्योग किया जा सकता है सिर्दर्द होने पर चंदन और केसर को मिला कर सिर पर इसका लेप लगाने से सिर्दर्द से बहुत जल्दी रहात मिलती हैं सारेरिक सक्ति यह एक सारेरिक सक्ति बढ़ाने वाला रसायन है आता इसको प्योग बाजिकन के लिए भी किया जाता है मासिक धर्म महिलाओं के मासिक धर्म के दोरान होने वाले दर्द को दूर करने के लिए दोदोरती केसर दूद में खोल कर दिन में तीन बार देना बहुत अधिक फाइदेमन होता है गंजापन, बाल जड़ना और रूसी गंजे लोगों के लिए तो यह संजीवनी बोटी की तरहें काम करती हैं जिनके बाल बीच से उड़ रहे हैं उन्हें थोड़ी सी मुलहटी को दूद में पीस लेना चाहिए उसके बाद उसमें चुटकी बर केसर डालकर उसका पेष्ट बनाकर सोते समय सिर में लगाने से गंजेपन की समस्या दूर होती हैं रूसी की समस्या हो या फिर बाल चड़ रही हो तो भी ये उपाई बहुत अधिक फायते मन्द हैं चंदन को केसर के साथ घिसकर इसका लेब माते पर लगाने से सिर आँक और मस्तिक्स को सितलता सांती और उर्जा निलती हैं अतिसार अतिसार में भी केसर बहुत अधिक फायते मन्द हैं नक्सीर होने पर चंदन के साथ केसर को मिला कर लेब लगाई ये नाग से खून बहना बंद हो जाएगा और सिरदर्द भी सही हो जाएगा सर्दी जुखाम बच्चों को सर्दी जुखाम हो तो केसर की एक से दो पंखुडी दो से चार बुन दूद के साथ अच्छी तरह से खोटे ताकि केसर दूद में खुल जाए इसे एक चमच दूद में मिलाकर बच्चे को सुभे स्याम पिलाएं इससे बहुत अधिकलाब होता है माथे, नाग, छाती, वे पीट पर लगाने के लिए केसर, जाइफल, वे लोंग का लेप पानी में बनाएं और रात को सोते समय इसका लेप लगाएं कबज, आधा ग्राम केसर को घी में पीश कर खाने से एक साल पुरोनी कबज भी दूर हो जाती है हर्दे की कमजोरी केसर का प्रियोग करके इस से होने वाले फाइदों को उठा सकते हैं और सभी तरहें की बीमारियों से बचे रसकते हैं और अपने स्थेर को बिल्कुल सवस्थ बना सकते हैं तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे